घर पे खुद से चॉकलेट बनाने के लिए जो भी नट्स आपको पसंद हो, काजू, किशमिश, बादाम, जो पसंद हो वो आप ले लीजिए। जैसे कि मैंने आलमंड्स लिए हैं और मैंने कोकोनट पाउडर लिया है, डेसिकेटेड कोकोनट जिसे कहते हैं वो लिया है, और मैंने खजूर लिए हैं। मतलब मैं तीन अलग अलग तरीके से चॉकलेट्स बनाने वाली हूँ। यहाँ पर खजूर के अंदर से मैंने जो सीड्स होते हैं, उसके जो बीज होते हैं, उसे निकाल लिया है एक कट दे करके। तो ये खजूर तैयार करके मैंने रख लिए हैं। यहाँ पर मैं खजूर के अंदर भरने वाली हूँ गुलकंद। ये है रोज़ गुलकंद, जिसे मैंने खुद घर पे तैयार किया है और इस गुलकंद के इतने फायदे हैं ना, मतलब स्वाद और सेहत से भरपूर होता है ये गुलकंद। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ज़रूर देखिए, खुद से बनाइए घर पे रोज़ गुलकंद और इसके बहुत सारे फायदे लीजिए। इस रोज़ गुलकंद को मैं खजूर के अंदर भर रही हूँ, मतलब इसकी स्टफिंग इसमें डाल रही हूँ। खाने के बाद जो मीठा खाने की क्रेविंग होती है वो भी जाएगी और खाने के बाद खाना बहुत अच्छी तरह से डाइजेस्ट होगा, क्योंकि गुलकंद हमारे खाने को डाइजेस्ट करता है, हमारा खाना हजम होने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। सारे खजूर के अंदर मैंने गुलकंद भर के एक साइड करके रख दिया है फ्रिज में। दूसरी तरफ मैं आलमंड्स ले रही हूँ, इसे बारीक काट करके ड्राई रोस्ट करूँगी। अब यहाँ पर आप अपने फेवरेट नट्स ले सकते हैं, आप चाहे तो पिस्ता, काजू, अखरोट कुछ भी ले सकते हैं, जो आपके बच्चों को पसंद हो वही ले सकते हैं। इसे जब हम ड्राई रोस्ट करेंगे ना तो इससे चॉकलेट का टेस्ट बढ़ेगा, चॉकलेट लंबे समय तक खराब नहीं होगी और, और चॉकलेट में क्रंचीनेस आएगी, जिससे टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पर मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है, 100 ग्राम्स डेसिकेटेड कोकोनट में मैं डालूंगी मिठाई में, ताकि ये जो कोकोनट है इसे अच्छी तरह से बाइंड करे, इसमें मिठास आए और चॉकलेट का टेस्ट बहुत बढ़िया हो जाए। आप इसमें थोड़े से नट्स भी डाल सकते हैं, मैं नट्स नहीं डाल रही हूँ, उसके लिए मैं अलग चॉकलेट्स बना रही हूँ। और ये जो है पूरी तरह से कोकोनट वाली चॉकलेट रहेगी और खजूर वाली चॉकलेट की तैयारी तो हमने करके रख ली, मतलब तीन डिफरेंट तरीके से। अब यहाँ पर आप खुद अपने आइडियाज़ को थोड़ा सा क्रिएटिव कर सकते हैं, मतलब खुद सोच सकते हैं हमें किस तरह की चॉकलेट बनानी है, क्या शेप देनी है, किस तरह का टेस्ट करना है, ये सारी चीज़ टोटली अपने ऊपर है, क्योंकि चॉकलेट के अंदर आप कुछ भी मिलाते हो तो टेस्ट तो बढ़िया हो ही जाता है, क्योंकि एक तरफ चॉकलेट की टेस्ट होती है और दूसरी तरफ जो भी चीज़ हम इसमें मिला रहे होंगे, जाहिर सी बात है मनपसंद चीज़ ही मिला रहे होंगे, जो स्वाद में चार चांद लगा ही देगी। तो यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट में मैं मिठाई मेट मिला रही हूँ और उतना ही मिलाना है जितने में हम इसे बाइंड कर सके, मतलब ये बिखरे नहीं और ये इकट्ठा सा हो जाए, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप जैसी शेप देंगे उसी शेप में आ जाएगा। वो लड्डू की तरह बना लीजिए, आप बार की शेप देना चाहते हैं तो वो बना लीजिए, छोटे छोटे क्यूब्स बनाना चाहते हैं तो वो बना लीजिए, जैसे आपको पसंद। क्योंकि वो कहते हैं ना कि कोई भी चीज़ हम पहले आंखों से खाते हैं और उसके बाद ही उसे चखते हैं। मेरे घर में तो हमेशा यही होता है, जब भी मैं कोई चीज़ बनाती हूँ ना तो जो घर के सदस्य होते हैं, जो उन्हें चखने वाले होते हैं, वो देख करके कहते हैं कि पहला टेस्ट तो तुमने पार कर लिया है, मतलब आंखों से हमने इसे खाया है, बहुत अच्छा लगा, अब हम इसे मुंह से चख के देखते हैं कि ये कैसा है।
तो यहाँ पर कोकोनट बार्स मैंने बना ली है, उसे शेप दे दी है जो मुझे पसंद थी और उसे रख दिया है फ्रिज में ताकि वो थोड़ा सा हार्ड हो जाए और चॉकलेट बनाते वक्त दिक्कत ना आए। अब चॉकलेट मैंने तीन अलग अलग तरीके के लिए है, एक Dark chocolate है, एक यहाँ पर Milk chocolate है और एक है White chocolate. यहाँ पर भी आप अपनी मनपसंद चॉकलेट ले सकते हैं। मेरे पास तीनों थी तो मैं तीनों ले रही हूँ। मैं Dark chocolate और Milk chocolate को एक साथ मिलाऊंगी और White chocolate को मैं अलग कोकोनट बार्स जो बनाऊंगी उसके लिए लूंगी, क्योंकि कोकोनट वाइट होती है तो थोड़ा सा अलग देखने पे पता चल जाएगा कि ये Coconut chocolate है। अब इस चॉकलेट को हमें मेल्ट करना है, तो अगर आप ये White chocolate बनाने वाले हैं ना तो पहले White chocolate का काम कर लें, क्योंकि अगर आप पहले Dark chocolate बना लेंगे उसके बाद White chocolate बनाएंगे तो कलर चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं चॉकलेट को डबल बॉयलर तरीके से पिघला रही हूँ। माइक्रोवेव अगर आपके पास है तो आप थर्टी थर्टी सेकेंड्स करके चॉकलेट को पिघला सकते हैं, मतलब दो से तीन बार में ये पिघल जाएगी। तो मेरी माइक्रोवेव ख़राब थी तो मैं इसे डबल बॉयलर तरीके से ही पिघला चुकी हूँ। यहाँ पर चॉकलेट जब गर्म होगी तब उसमें ये कोई भी चॉकलेट बनाते वक्त उसमें तुरंत नहीं डालना है। अगर आप ड्राई फ्रूट्स डालकर बना रहे हैं या फिर कोकोनट के साथ बना रहे हैं, किसी भी चीज़ के साथ, हल्की सी जब इसका टेम्परेचर हल्का सा कम हो जाएगा ना पिघली हुई चॉकलेट का, तब आप इसे बनाना शुरू करें। जैसे कि यहाँ पर हल्का सा टेम्परेचर डाउन हो चुका था चॉकलेट, पिघली हुई चॉकलेट का, तो उस पर मैंने कोकोनट बार्स को डाला और इस तरह से फोक के ऊपर रख दिया ताकि एक्स्ट्रा जो चॉकलेट इसमें होगा ना वो निकल जाएगा। और इसे रखना है फॉइल के ऊपर ताकि बाद में ये इजीली निकल सकते हैं कि कितनी आसानी से चॉकलेट्स तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं था, बस चॉकलेट पिघलाने तक की देर है।
आप देख
अब जब ये गीला रहे ना उसी वक्त इसके ऊपर डाल दीजिए नट्स या फिर जो आपको पसंद हो। आप अट्रैक्टिव कलरफुल शुगर बॉल्स भी डाल सकती हैं या फिर आप टूटी फ्रूटी वगैरह डाल सकती हैं जो आपको पसंद हो। और इसे रख दीजिए फ्रिज में दो से तीन मिनट के लिए ताकि ये जल्दी से सेट हो जाए। यहाँ पर White chocolate पिघली वाली बच गई थी तो मैं जो पान फ्लेवर बना रही हूँ ना, खजूर के अंदर जो मैंने गुलकंद डाली है पान फ्लेवर वाली, वो इसमें डाल दे रही हूँ। वेस्ट क्यों करना, सिंपल जैसे मार्केट में मिलती है ना मिल्की बार वगैरह, वैसी भी बना सकते हैं अगर आपके पास मोल्ड है तो।
आप
पर फिलहाल मेरे पास वैसी प्लेन वाली मोल्ड नहीं थी तो मैं यही पान फ्लेवर वाली खजूर इसमें डाल दे रही हूँ ताकि White chocolate जो है वो वेस्ट ना हो। तो इसी तरह आप भी कुछ भी कर इसमें डाल करके बना सकते हैं, टूटी फ्रूटी डाल करके बना सकते हैं या फिर बहुत सारे नट्स वगैरह डाल करके बना सकते हैं या फिर आप पीनट वगैरह भी डाल सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पर मैंने दो मिनट के लिए इसे बस फ्रिज में रखा ताकि ये सेट हो जाए और साइड्स के जो एक्स्ट्रा अगर चॉकलेट निकल गया ना तो उसे आप कट कर दीजिए, तोड़ दीजिए। फिर मैंने यहाँ पर पिघला ली Dark chocolate और Milk chocolate, दोनों को एक साथ मिला करके। पिघली हुई चॉकलेट को जब हल्का सा ठंडा होने दिया मैंने, हल्का सा जब ये रूम टेम्परेचर में आ गया तो मैंने इस पर तैयार किए हुए जो पान फ्लेवर वाले खजूर थे, गुलकंद वाले जो खजूर थे, वो सारे के सारे एक साथ डाल दिए, क्योंकि उतना पेशेंस नहीं था और चॉकलेट बन करके तैयार हो ही जाएगी, भले हम सारे एक साथ डाल दिए या फिर एक एक डाले, तो इस तरह से टाइम थोड़ा सा बच जाता है। सारी खजूर को मैंने इसमें डाला और इसे भी फॉइल में रखा और दो मिनट के लिए मैंने फ्रिज में रख दिया और फिर आप देख सकते हैं कितनी सारी चॉकलेट्स बन करके तैयार हो गई है। ये जो तैयार चॉकलेट्स है ना, इन्हें आप कितने भी लंबे समय तक रखिए, खराब होने वाली बिल्कुल भी नहीं है। मेरे पास चॉकलेट मोल्ड थे तो मैंने कुछ चॉकलेट्स बच गई थी, जैसे पिघली हुई चॉकलेट बच गई थी तो उसमें मैंने काफ़ी सारे नट्स डाल दिए और उसे चॉकलेट मोल्ड में डाल दिया और वैसे ही सेट करके चॉकलेट अलग कर ली। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने चॉकलेट को किस तरह से डेकोरेट किया हुआ है। आप देख सकते हैं शीशी में डाले हैं मैंने, इस तरह से मैंने ऊपर से कवर कर दिया है, बॉक्स में पैक कर दिया है। दिवाली के टाइम में मैंने यही चॉकलेट्स अपने फ्रेंड्स को गिफ्ट भी की थी और उन्होंने दोबारा दोबारा से मांग करके मुझसे चॉकलेट खाई थी। जो Gulkand Chocolate थी ना, उसके ऊपर मैंने रोज़ पेटल्स भी लगा दिए, बस थोड़ा सा अच्छा लगेगा इसीलिए आपको दिखाना था इसीलिए। और यहाँ पर ये देखिए, ये है कोकोनट बार्स, तो कितनी प्यारी लग रही है देखने में और टेस्ट तो अमेजिंग है, बहुत अच्छा टेस्ट है। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। एक छोटी सी मैंने यहाँ पर कोकोनट बार बनाई हुई है, यहाँ पर बीच से कट कर दिया और आप अंदर देख सकते हैं कोकोनट भरी, और टेस्ट बहुत बहुत अच्छा टेस्ट है, आपको और आपके बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। ये है पान फ्लेवर खजूर वाली चॉकलेट, इसे भी मैं कट करके दिखाती हूँ। नो डाउट इसमें गुलकंद डला हुआ है, बहुत बहुत बढ़िया टेस्ट है और ये बहुत ज़्यादा फायदे भी देने वाला है। मीठा खाने की क्रेविंग को भी दूर करेगा और बहुत सारे फायदे भी पहुंचाएगा। और ये नट्स वाले चॉकलेट है जो मैंने मोल्ड में डाल करके बनाए थे, उसे भी कट करके दिखाती हूँ। इसमें मैंने बहुत सारे नट्स डाल दिए थे क्योंकि मेरे बच्चों को चॉकलेट्स बहुत पसंद है और इस तरह से वो काफ़ी सारे ड्राई फ्रूट्स वगैरह खा लेते हैं। अलग से उन्हें दूँ मैं नट्स वगैरह या ड्राई फ्रूट्स तो वो नहीं खाते, चॉकलेट के ज़रिए वो खा लेते हैं। यहाँ पर सारी चॉकलेट्स बन करके तैयार हो चुकी है। अब अगर आप चाहते हैं कि बिल्कुल मार्केट जैसा लगे, बच्चों को समझ में ना आए कि हमने घर पे चॉकलेट तैयार की है, तो आप इसे इस तरह से रैप करके रख सकते हैं। ये सारे पेपर्स आपको आसानी से बेकरी में मिल जाएंगे। चॉकलेट रैपर बोलोगे तो आपको ये रैपर्स मिल जाएंगे। तो आप चाहे तो पैक करके रख ले या फिर यूं ही सूखी साफ शीशी में डाल करके रखिए। इस तरह से पैक करके आप किसी को गिफ्ट करें। ट्रैवल करते समय जब हम कहीं पे जा रहे होते हैं घूमने, तब भी मीठा खाने का मन अक्सर करता है, तो उस समय के लिए भी आप चॉकलेट्स बना करके रख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि अब आपको खुद को और बच्चों को चॉकलेट्स खाने से रोकना नहीं पड़ेगा।